देखिए, राहुल सिंह चूंकि हमारे बचपन के मित्र हैं और मैं एक समाजसेवी भी हूं और समाज का कोई व्यक्ति, वर्ग या किसी भी धर्म की जात के लोग अगर कहीं किसी समस्या में आते हैं तो हमारा कर्तव्य है कि एक समाजसेवी का उसकी मदद करना। और तमाम लोग इस मुद्दे को राजनीतिकरण करना चाहते हैं, प्रशासन के लोग मिलकर उसको इसको राजनीतिक रंग देना चाहते हैं, जो कहीं से भी जायज़ नहीं है। आपने देखा होगा चूंकि राहुल सिंह एक अधिवक्ता के पुत्र हैं और एक व्यवसायी भी हैं और एक व्यवसायी के प्रतिष्ठान पर चढ़कर शहर के चर्चित अपराधी और माफिया मारपीट करते हैं, यहां तक कि एक किराना व्यवसाय का मोबाइल तक लूटते हैं, एक मैनेजर के पेट में शीशा तोड़कर उसकी हत्या तक का प्रयास करते हैं। और गोरखपुर की पुलिस अपराधियों से मिलकर इस मामले को मैनेज करने के लिए उल्टे ही जिसके घर डकैती और लूटपाट होती है उस पर ही लूट का मुकदमा दर्ज करती है। तो गोरखपुर पुलिस यहाँ देखा जाए तो सवालों के कटघरे में है। मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि उस घटना में जो जो लोग सीसीटीवी फुटेज में कैद हैं और पुलिस भी लग, लगभग जान चुकी है कि वो व्यक्ति कौन है और किस प्रवृत्ति के हैं, उनका बैकग्राउंड क्या है। होटल संचालक और मेरे ऊपर मुकदमा सिर्फ इस नाते लिख दिया कि जब पार्षद जी फंसेंगे तो मामले का राजनीतिकरण हो जाएगा और यह लोग अपराधियों से मामला मैनेज कर लेंगे। चूंकि इसमें जिसमें कहीं भी कोई सत्यता नहीं है, मैं फर्स्ट डे से कह रहा हूं कि जो तहरीर उन अपराधियों द्वारा दी गई, आप पहले एक बात सोचिए कि एक व्यक्ति जिसके गैंग के ऊपर दो दिन एक तारीख की रात को यह घटना करते हैं, दो तारीख को रात में वही रामगढ़ ताल पुलिस मुकदमा लिखती है, अगले दिन वो अपराधियों के प्रभाव में आकर हम लोग के ऊपर दबाव बनाना शुरू करती है कि मुकदमा समझौता के लिए आपको व्यापार करना है। तो चूंकि राहुल सिंह हमारे मित्र हैं और उन्होंने कहा कि सर हम व्यापार करना है, लेकिन व्यापार सम्मान से करना है और हमारे रेस्टोरेंट में अगर इस तरीके से अपराधी गुंडे चढ़ के मारपीट करेंगे तो हमारे यहाँ कोई कर्मचारी काम नहीं करेगा, हमारा व्यापार ठप हो जाएगा। चूंकि एक तारीख को मैंने आपको बताया मे, मेरा जन्मदिन था, मैंने अपने पूरे वार्ड के सभी संभ्रांत नागरिक, अधिवक्तागण, डॉक्टर, शहर के व्यापारी, सभी सभी दलों के पार्षद, राजनीतिक दलों के लोग, जनप्रतिनिधि, सारे लोग हमारे यहाँ आवास पे मौजूद थे। मैं 12 बजे रात तक अपने आवास पर था। 10 बजे की घटना में दिखाया जा रहा है कि पार्षद जी सर्किट हाउस रोड पर उन लोगों से फर्जी लूटपाट कर रहे हैं। मेरे पक्ष में मेरे वार्ड की 2000 जनता एफिडेविट देने के लिए तैयार है, जिसमें तमाम गणमान्य लोग, शहर के प्रतिष्ठित डॉक्टर, प्रतिष्ठित व्यापारी, प्रतिष्ठित अधिवक्तागण, यहां तक कह लीजिए बेतियाहाता वार्ड में देखा जाए तो लगभग 40 परसेंट अधिवक्ता हमारे वार्ड में रहते हैं और वो अधिवक्ता और बार के मंत्री भी हमारे यहाँ उस कार्यक्रम में उस समय मौजूद थे। यह टोटल फर्जी FIR कराई गई है, इससे कहीं कोई वास्ता सरोकार ही नहीं, मैं अपने घर पे मौजूद था।
थाना अध्यक्ष रामगढ़ ताल, इनकी अपराधियों से इतनी गहन सेटिंग है कि इस मामले को यह राजनीतिकरण करके वह अल्पीकरण करना चाहते हैं, जबकि माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरा अनुरोध है कि यह मामला व्यापारी बनाम अपराधी है। इस मामले को इस नजरिए से देखते हुए उन अपराधियों के खिलाफ कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए और जिस तरीके से पुलिस के अधिकारी अपराधियों से मिलकर एक व्यापारी पर ही डकैती का मुकदमा लिखवा रहे हैं, तो माननीय मुख्यमंत्री जी से मेरा अनुरोध है कि वह खुद इस शहर में रहें और शहर के एक एक गली खुच्चे और नुक्कड़ को जानते हैं, एक एक व्यक्ति के बारे में जानते हैं, वह पता कर लें कि जो लोग रेस्टोरेंट में चढ़े थे वह शातिर किस्म के और प्रदेश स्तर के माफिया हैं कि नहीं।